Hello everyone, welcome back to GK Acer. यहाँ पे हम ले आए हैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, ये है Appointments 2023। तो इस ईयर में जितने भी Appointments हुए हैं फ्रॉम जैन टू अगस्त, हम उन सबको यहाँ पे डिस्कस करेंगे। बहुत ही पॉपुलर एंड डिमांडिंग टॉपिक है, तो यहाँ पे हमने फुल डिटेल्स के साथ ये वीडियो लाया है और आपको इसका जो पीडीएफ है हमारे टेलीग्राम में मिल जाएगा, है ना। तो पूरे वीडियो को एंड तक देखिए और लास्ट में आपके लिए क्वेश्चंस भी हैं तो उनको भी ज़रूर यहाँ पे अटेम्प्ट करिएगा और कमेंट सेक्शन में लिख के जाइएगा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखिए, अभी हम बिना लेट किए स्टार्ट करेंगे वीडियो को। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as new president of World Bank. तो वर्ल्ड बैंक के न्यू प्रेसिडेंट कौन बन गए हैं? ये बन गए हैं यहाँ पे अजय बंगा, और ये जो है हमारे फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट है वर्ल्ड बैंक के। बात करें वर्ल्ड बैंक की, इसे फाउंड किया गया था 1944 में। हेडक्वार्टर है इसका वॉशिंगटन डीसी और इसके चीफ इकोनॉमिस्ट हैं अभी इंदरमित गिल, ठीक। और साथ में ये है अजय बंगा की फ़ोटो। तो यहाँ पे हमने फ़ोटोज़ इसलिए प्रोवाइड किए हैं क्योंकि जब आप फ़ोटोज़ देखते हैं तो कुछ कुछ जो नाम होते हैं आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए हमने यहाँ पे आपके लिए फ़ोटोज़ भी इंक्लूड कर दिया है ताकि आप इजीली इसे याद रख सकें। तो गाइज़, अगर आपको कंटेंट हमारा अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as new chief of raw, ठीक है। तो अब ये रॉ क्या है? रॉ का फुल फॉर्म होता है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। ये इंडिया की एक एक्सटर्नल इंटेलिजेंस एजेंसी है। तो इसके जो यहाँ पे चीफ जो अपॉइंट हुए हैं ये हैं रवि सिन्हा। बात करें रॉ की तो फाउंड हुआ था 1968 में और इसकी जो हेडक्वार्टर है वो है न्यू दिल्ली, ठीक है। तो ये आप पिक्चर देख रहे हैं, ये है रवि सिन्हा। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as new central vigilance commissioner. तो न्यू सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर कौन बन गए? तो ये बन गए हैं प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। बात करें सेंट्रल विजिलेंस कमीशन की, तो ये जो है एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, है ना, जो यहाँ पे गवर्नमेंट करप्शन जो होते हैं उनको यहाँ पे एड्रेस करती है। इसको सेटअप किया गया था 1964 में बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। अब बात करते हैं सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर की। अपॉइंट किया जाता है इन्हें प्रेसिडेंट के द्वारा। तो इनकी एक मतलब रिकमेंडेशन की कमेटी बनती है जिसके अंदर आते हैं कौन कौन, prime minister, ministry of minister of home affairs और leader of opposition in Lok Sabha. तो ये सब जो है कॉन्स्टिट्यूट करके यहाँ पे अपॉइंट करते हैं किन्हें, सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर को। और इनका कार्यकाल यानी कि जो टर्म होता है वो होता है 4 इयर्स। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as director general of geological survey of India. तो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो है इसके डायरेक्टर जनरल बन गए हैं कौन, जनार्दन प्रसाद। बात करें जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया तो ये एक साइंटिफिक एजेंसी है इंडिया की। फाउंड किया गया है 1851 में, इसे बहुत पुराना है। हेडक्वार्टर है कोलकाता और इसकी जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है यानी मिनिस्ट्री जो है ये है मिनिस्ट्री ऑफ माइंस। ओके, Next question, who became the new law and justice minister of India? तो new law and justice minister बन गए हैं कौन? तो ये बन गए हैं हमारे Arjun Ram Meghwal. Okay, next question देखिए, who has been appointed as director general of SSB? तो एसएसबी की डायरेक्टर जनरल बन गई हैं कौन? ये बन गई हैं Rashmi Shukla. Next, who has been named as the national ambassador for children's right? तो national ambassador for children right बन गए हैं कौन? आयुष्मान खुराना। तो ये जो है यूनिसेफ के नेशनल एम्बेसडर बन गए हैं। यूनिसेफ का फुल फॉर्म देख लीजिए, United Nation International Children's Emergency Fund. इसे जो है फाउंड किया गया था 1946 में। हेडक्वार्टर है इसका न्यूयॉर्क और इसका जो यहाँ पे हेड हैं ये हैं कैथरीन एम रसेल। आपको ये सारे पॉइंट्स बहुत अच्छे से याद रखने हैं क्योंकि जितना भी हम यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर रहे हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अभी आपको ऐसे देख के चलना है कि ये एग्ज़ाम में आ रहा है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन ही आपके एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं कि इसे फाउंड कब किया गया था यूनिसेफ को, ठीक है। तो बहुत ही सीरियसली आपको ये सारे क्वेश्चंस अच्छे से पढ़ने हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as CEO of FSSAI? तो एफ एस एस ए आई जो है इसका फुल फॉर्म होता है Food Safety and Standards Authority of India. इसके जो सीईओ हैं ये बन गए हैं जी कमलावर्धन राव, है ना। बात करें ये Food Safety and Standards Authority की, इसे फाउंड किया गया था 2008 में। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली है और ये आता है under Ministry of Health and Family Welfare. तो ये जो पिक्चर दिख रही है ये है कमलवर्धन राव की। ओके, नेक्स्ट देखिए, recently Siddaramaiah became the chief minister of which state? तो रिसेंटली जो सिद्धरामैया जी हैं इन ये बन गए हैं एक स्टेट के चीफ मिनिस्टर। तो किस स्टेट के ये चीफ मिनिस्टर बन गए हैं? तो कर्नाटका स्टेट के अंदर ये जो है यहाँ पे सीएम बन गए हैं। बात करें कर्नाटका की, कैपिटल क्या है इसका? बैंगलोर है, है ना। सीएम यहाँ के सिद्धरामैया जो कि कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते हैं। डेप्यूटी सीएम कौन है? डी के शिव कुमार यहाँ के डेप्यूटी सीएम है। और गवर्नर जो है ये है थावर चंद गहलोत, है ना। तो आपको ये तीनों चीज़ों को बहुत अच्छे से याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन है आपका, who has been appointed as the chairman of NHAI? तो एनएचएआई के यहाँ पे अपॉइंटमेंट में यहाँ पे चेयरमैन बन गए हैं कौन? संतोष कुमार यादव। बात करें एनएचएआई की तो ये जो है National Highway Authority of India है। फाउंड किया गया था 1988 में इसे। हेडक्वार्टर इसकी न्यू दिल्ली है और ये आता है मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट के अंदर, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स भी आपको बहुत अच्छे से याद होने चाहिए क्योंकि देखिए सारा ही यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप देख के ही समझ गए होंगे, तो मुझे ये बताने की भी आपको ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, है ना। तो अगला क्वेश्चन देखिए, who became new MD and chairman of Bank of India? तो बैंक ऑफ इंडिया के न्यू एमडी और चेयरमैन कौन बन गए हैं? ये बन गए हैं रजनीश कर्नाटक। बात करें बैंक ऑफ इंडिया की, इसे फाउंड किया गया था 1906 में और इसकी जो हेडक्वार्टर है ये है मुंबई, ठीक है।
नेक्स्ट है, who has been re elected as the president of FIFA. तो फीफा के प्रेसिडेंट मतलब ये पहले भी थे और फिर से ये री इलेक्ट भी हुए हैं, ठीक है। तो ये बन गए हैं कौन? ज्ञानी इन्फेंटिनो। बात करें फीफा तो इसका फुल फॉर्म देख लीजिए, international federation of association of football. Found किया गया था इसे 1904 में और इसका हेडक्वार्टर है स्विट्ज़रलैंड, है ना। तो ये है इनकी photo. Next question, who has been appointed as managing director of Bank of Baroda. तो बैंक ऑफ बड़ौदा के मैनेजिंग डायरेक्टर बन गए हैं कौन? देबादत्ता चंद। और बात करें बैंक ऑफ बड़ौदा, इसे फाउंड किया गया है 1908 में, हेडक्वार्टर है इसका वडोदरा गुजरात, और ये हैं देवदत्ता चंद। अगला question, who has been appointed as CEO of NITI Aayog. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और डेफिनेटली आएगा आपके एग्जाम्स में। सीईओ ऑफ नीति आयोग बन गए हैं बी वी आर सुब्रमण्यम, है ना। और नीति आयोग से तो बहुत ही क्वेश्चंस आते हैं। इससे पहले क्या था, हमारे पास प्लानिंग कमीशन होती थी, जो हमने 5 ईयर प्लान्स पढ़े हैं। इसके बाद जो है उसे डिसॉल्व कर दिया गया और उसे हटा करके नीति आयोग को स्टैब्लिश किया गया था इन 2015। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है, आता है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग। इसके जो चेयरमैन होते हैं वो पीएम होते हैं, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल इंडिया में पीएम है नरेंद्र मोदी, तो ये हैं यहाँ के चेयरमैन, और वाइस चेयरमैन यहाँ के हैं सुमन बेरी, राइट। अगला question, who has been appointed as controller general of accounts. तो कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स यहाँ पे बन गए हैं कौन? ये भी रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं, एस एस दुबे। इनसे पहले हमने पढ़ा था प्रीवियस, अ, वीडियोस में, भारती दास थी सी जी ए ऑफ इंडिया, अब बन गए हैं एस एस दुबे, है ना। तो जो अभी प्रेजेंट सी ए जी हैं, तो सी जी ए और सी जी, सी ए जी में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। एक होता है सी जी ए और एक होता है सी ए जी। तो अभी हम पढ़ रहे हैं सी जी ए जो कि है एस एस दुबे, और सी ए जी हैं हमारे गिरीश चंद्र मुर्मू। आगे हम उनके बारे में भी पढ़ेंगे। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as chairman of life insurance corporation of India. तो life insurance corporation of India यानी कि एल आई सी के चेयरमैन कौन बन गए हैं? ये बन गए हैं Siddharth Mohanty. Next, Ramesh Bais appointed as the new governor of which state. तो भी रमेश ब्यास जो हैं ये एक स्टेट के गवर्नर बन गए हैं। तो कौन से स्टेट के गवर्नर बने हैं ये? ये बन गए हैं महाराष्ट्र स्टेट के गवर्नर। चलिए अगला क्वेश्चन है, who has been elected as new president of new development bank. तो न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है इसके जो प्रेसिडेंट हैं ये बन गए हैं कौन? डिल्मा रूसफ। और बात करें न्यू डेवलपमेंट बैंक की, तो ये जो है ब्रिक्स जो ऑर्गेनाइजेशन है उनके कंट्रीज़ के द्वारा बनाया जाता है। तो Brazil, Russia, India, China, South Africa, इन सबने मिलके बनाया है न्यू डेवलपमेंट बैंक। बट इनके साथ और कुछ यहाँ पे कंट्रीज़ हैं जो यहाँ पे इंक्लूडेड है, लाइक बांग्लादेश, यूएई, उरुग्वे और इजिप्ट। तो ये भी ब्रिक्स के साथ न्यू डेवलपमेंट बैंक के अंदर में आते हैं। हेडक्वार्टर इसका शंघाई चाइना में है। और ब्रिक्स समिट जो लास्ट हुई थी 2023 में, अब ये होने वाली है साउथ अफ्रीका में।
है ना। तो गाइज आपको ये सारे पॉइंट्स यहाँ पे बहुत अच्छे से पता होने चाहिए कि मेंबर्स कौन-कौन से हैं और यहाँ पे समिट कहाँ पे होने वाला है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके सारे एग्जाम्स के लिए ये। अगला question, who has been appointed as executive director of RBI? तो आरबीआई के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनाए गए हैं कौन? यहाँ बन गए हैं ये नीरज निगम। बात करें आरबीआई की, जिसका फुल फॉर्म है reserve bank of India, found किया गया था 1935 में। ये भी बहुत सारे एग्जाम में पूछा जाता है कि आरबीआई का फाउंडेशन कब हुआ था, ये हुआ था 1935 में। और इसके अलावा फर्स्ट गवर्नर कौन थे, ये भी बहुत एग्जाम्स में आपको देखने को मिलेगा। ऑसबॉर्न स्मिथ जो हैं यहाँ पे फर्स्ट गवर्नर थे आरबीआई के। फिलहाल प्रेजेंट गवर्नर हैं शक्तिकांत दास और हेडक्वार्टर इसका है मुंबई में, ठीक है। तो ये लोगो, तो लोगो से रिलेटेड भी बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, तो आप ये लोगो भी देख लीजिए। अगला देखिए, who has become first female secretary general of W M O? तो डब्ल्यू एम ओ क्या है? डब्ल्यू एम ओ का फुल फॉर्म है यहाँ पे वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, है ना। तो इसकी जो फर्स्ट फीमेल यहाँ पे सेक्रेटरी बन गई हैं, ये बन गई हैं कौन? सेलेस्टे सावलो। इसे डब्ल्यू एम ओ को फाउंड किया गया था 1950 में। हेडक्वार्टर इसका जेनेवा स्विट्ज़रलैंड है और इसकी जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन ये है United Nation Economic and Social Council, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been re-elected as external auditor of W H O for 2024 to 2027? तो किन्हें जो है यहाँ पे एक्सटर्नल ऑडिटर बनाया गया है डब्ल्यू एच ओ का, ये आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। तो अभी हमने पढ़ा था कि हमारे सी ए जी हैं कौन? गिरीश चंद्र मुर्मू, है ना। तो इन्हें ही यहाँ पे एक्सटर्नल ऑडिटर बनाया गया है डब्ल्यू एच ओ का। बात करें डब्ल्यू एच ओ की, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, फाउंड किया गया है 1948 में इसे। हेडक्वार्टर इसका है जेनेवा और इसके बाद हेड यहाँ पे जो हेड है यहाँ के, है ना, तो ये है टेड्रोस अधोनोम। ओके, नेक्स्ट देखिए, who has elected as seventy eighth U N G A president? तो यू एन जी ए यानी क्या है? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। इसके जो प्रेसिडेंट हैं ये कौन बन गए हैं? ये बन गए हैं फ़िलहाल डेनिस फ्रांसिस। और इसे फाउंड किया गया था कब? 1945 में। हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क है, यूएसए। और ये तो हमने पढ़ लिया कि डेनिस फ्रांसिस अभी यहाँ पे प्रेसिडेंट बन गए हैं, राइट। तो ये इनकी पिक्चर भी यहाँ पे हमने इंक्लूड की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as the new director general of B S F? तो बी एस एफ के डायरेक्टर जनरल कौन बन गए हैं? ये बन गए हैं यहाँ पे नितिन अग्रवाल। बात करें बी एस एफ की, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स इसका फुल फॉर्म है। फाउंड किया गया है इसे 1965 में। हेडक्वार्टर इसकी न्यू दिल्ली है और ये आता है under ministry of home affairs, right. Guys आपको आई थिंक समझ में आ रहा है वीडियो। आपको पीडीएफ चाहिए तो हम आपको टेलीग्राम का लिंक प्रोवाइड करेंगे डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से जाके आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन करिए और वहाँ पे आपको सारे नोट्स अवेलेबल होंगे। तो अभी हमने रिसेंटली स्टार्ट किया है, अभी ज़्यादा हमने कुछ वहाँ पे अपलोड नहीं किए हैं, बट आते धीरे धीरे हम सारे जो पीडीएफ्स हैं उनको इंक्लूड यहाँ पे कर देंगे, तो आप ज्वाइन कर लें ताकि आप कोई भी यहाँ पे कंटेंट को मिस ना हो। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who is the new CEO of Twitter? तो सीईओ ऑफ ट्विटर कौन है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आ सकता है आपके एग्जाम्स में ये क्वेश्चन, ठीक है। तो सीईओ ऑफ ट्विटर बन गई हैं लिंडा याकारिनो। बात करें ट्विटर की तो इसे फाउंड किया गया था 2006 में। हेडक्वार्टर इसका सैन फ्रांसिस्को यूएसए में है और चेयरमैन है इसके एलॉन मस्क। इसके अलावा अभी ट्विटर का जो लोगो है वे चेंज कर दिया गया है, तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि ट्विटर का लोगो अब क्या कर दिया गया है, ठीक है। तो I hope आप बताएंगे, मैं आपका कमेंट्स सब कुछ देखती हूँ, तो प्लीज़ आप वहाँ पे हमें कमेंट सेक्शन में बताएं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as director general of CBI? CBI यानी कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। तो यहाँ पे कौन बन गए हैं डीजी ऑफ सीबीआई? ये बन गए हैं प्रवीण सूद। फाउंड किया गया है 1963 में सीबीआई को और हेडक्वार्टर है इसका New Delhi, right. Next question, who became the new ministry minister of earth and science ministry? ठीक है, तो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज जो हैं उसके मिनिस्टर कौन बन गए हैं ये आपको बताना है। तो ये बन गए हैं किरण रिजिजू, ठीक है। तो जो थे पहले मिनिस्टर ऑफ किसके, लॉ के, है ना, जस्टिस और लॉ के मिनिस्टर थे ये, अब ये बन गए हैं मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के ये minister, right. Next, who has been appointed as CEO of unique CEO Unique Identification Authority of India? तो UIDAI जो होता है ना, इसके यहाँ पे सीईओ पूछा जा रहा है, ठीक है। तो ये बन गए हैं कौन? अमित अग्रवाल इसके सीईओ बन गए। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as new CEO of YouTube? Again very important question. तो सीईओ ऑफ यूट्यूब कौन बन गए हैं? ये बन गए हैं नील मोहन, ठीक है। तो ये इंडियन हैं। यूट्यूब जो है इसे फाउंड किया गया था 2005 में। हेडक्वार्टर है इसका कैलिफोर्निया यूएसए और इसके ओनर है गूगल, ठीक है। अगला देखिए, who became deputy chief of air staff? तो deputy chief of air staff कौन बन गए हैं? ये बन गए हैं आशुतोष दीक्षित। तो देखिए आपको बहुत कन्फ्यूजन होता होगा, वाइस चीफ, डेप्यूटी चीफ, है ना। तो हमने यहाँ पे आपको जितने भी न्यूली अपॉइंट हुए हैं वो सबको यहाँ पे इंक्लूड कर दिया है। तो देखिए चीफ ऑफ इंडियन आर्मी यानी कि ट्वेंटी नाइन्थ वो हैं, तो मनोज पांडे हैं chief of Indian army. Vice chief of Indian army कौन है? एम वी सुचिंद्र कुमार, है ना। इसके बाद बात करें नेवल की, तो चीफ ऑफ नेवल स्टाफ है आर हरि कुमार, डेप्यूटी चीफ है यहाँ के संजय जसजीत सिंह। और फिर आते हैं चीफ ऑफ एयर स्टाफ, ये हैं विवेक राम चौधरी। और अभी हम पढ़ रहे हैं deputy chief of air staff, ये हैं आशुतोष दीक्षित। तो हमने यहाँ पे आर्मी, नेवी और एयर, है ना, एयरफोर्स, तो इन तीनों को यहाँ पे कवर किया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट है ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इन सिक्स पॉइंट्स को आपको बहुत ही अच्छे से यहाँ पे याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, who took oath as UPSC chairman? तो यूपीएससी के चेयरमैन के तौर पे किसने यहाँ पे ओथ लिया है ये आपको बताना है। तो ये एक्चुअल में लास्ट ईयर भी यही थे एक्चुअल में ये जो चेयरमैन है, तो इनका नाम है मनोज सोनी।
ठीक है। तो अभी गाइज हम जो क्वेश्चंस करेंगे वो थोड़ा जो लास्ट ईयर है उसका एक रिवीजन है, ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है, बहुत थोड़े हैं, बट आप सारे देख लीजिए एक बार, जल्दी जल्दी हम इन्हें कवर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who became the new president of BCCI. तो बीसीसीआई के जो न्यू प्रेसिडेंट हैं ये बन गए हैं कौन? ये बन गए हैं रोजर बिन्नी। बात करें बीसीसीआई की, फुल फॉर्म है इसका board of control for cricket in India. Found किया गया था 1928 में, हेडक्वार्टर मुंबई है इसका और सेक्रेटरी हैं इसके जय शाह, राइट। इसके अलावा डिफरेंट जो फीफा है, आईसीसी है, एफआईएच है और हॉकी इंडिया है, इन सब के प्रेसिडेंट मैंने यहाँ पे इंक्लूड कर दिया है क्योंकि आजकल के एग्जाम में ये भी पूछे जा रहे हैं आपसे। एक एग्जाम में प्रेसिडेंट ऑफ एफआईएच पूछा गया था, तो आपको जो है ये सब कुछ बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। तो एक बार जैसे से पढ़ लीजिएगा आप। अगला क्वेश्चन देखिए, who became the new chief economist of International Monetary Fund IMF, ठीक है। तो आईएमएफ के यहाँ पे चीफ इकोनॉमिस्ट कौन बन गए हैं? ये बन गए हैं पायर ओलिवियर गोरिंचास, ठीक है। तो आईएमएफ का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इसको फाउंड किया गया था 1945 में, हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी है इसका। गीता गोपीनाथ जो इंडियन ओरिजिन इकोनॉमिस्ट हैं, है ना, ये फर्स्ट डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर थी आईएमएफ की। तो ये जो है बहुत ही मतलब फेमस क्वेश्चन था एसएससी का एक टाइम पर, तो आगे भी पूछे जाने के बहुत चांसेस है डिफरेंट एग्जाम्स में। चलिए आगे देखिए, who has been appointed as next permanent representative of India to UN, ठीक है। तो यूएन में इंडिया की परमानेंट यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव कौन है? ये है रुचिरा कंबोज। तो हाल ही में भी ये न्यूज़ में थी क्योंकि अभी यूनाइटेड नेशंस से बहुत सारी चीज़ें हैं जो न्यूज़ में होती हैं, तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में पूछे जाने के चांसेस हैं, ठीक है। क्योंकि अभी रशिया यूक्रेन जो वॉर हो रहा है उस टाइम पे कुछ प्रॉब्लम्स थी, तो यूनाइटेड नेशन में हमें रिप्रेजेंट कौन कर रही हैं? रुचिरा कंबोज। तो ये जो है वहाँ पे स्पीक करती हैं, तो इसलिए ये यहाँ पे न्यूज़ में थी, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशंस की बात करें तो फाउंड किया गया था 1945 में, हेडक्वार्टर है इसका न्यूयॉर्क यूएसए। इसके सेक्रेटरी जनरल हैं एंटोनियो गुटेरेस। रिप्लेस किया है इन्होंने किसे? टी एस मूर्ति को, राइट। चलिए आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, who became the new G twenty Sherpa, ठीक है। तो जी ट्वेंटी के शेरपा कौन बन गए हैं? ये बन गए हैं अमिताभ कांत। तो जी ट्वेंटी की बात करें, जी ट्वेंटी को फाउंड किया गया था 1999 में। इसको 2023 में होस्ट कौन कर रहा है? इंडिया कर रही है। लोगो इसका लोटस है। थीम दिया है इस बार इंडिया ने one earth one family one future और वसुधैव कुटुंबकम, ठीक है। तो ये है जी ट्वेंटी जो है इसका थीम। और 2022 में इसे इंडोनेशिया में होस्ट किया गया था। इसके बाद 2024 में जो है ये ब्राज़ील में होने वाला है, राइट। अगला देखिए, who has been appointed as attorney general of India. तो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन बन गए हैं? ये बन गए हैं आर वेंकट रमनी। तो ये जो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है इसके बारे में आर्टिकल 76 में दिया गया है। ये एक हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होते हैं हमारे इंडिया के। इन्हें अपॉइंट कौन करते हैं? यहाँ पे प्रेसिडेंट इन्हें अपॉइंट करते हैं, राइट। अगला क्वेश्चन देखिएगा, Who has been appointed as new president of Indian National Congress? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट बन गए हैं कौन? ये न्यूज़ में अभी है, Current Affairs है ये, मल्लिका अर्जुन खड़गे। बात करें इंडियन नेशनल कांग्रेस की, फाउंड किया गया था नाइन एटीन एटी फाइव में बॉम्बे में। फाउंड किया गया है by A O Hume. First president है इसके डब्ल्यू सी बैनर्जी और फर्स्ट सेशन जो हुआ था कांग्रेस का ये हुआ था Bombay. Next, who has been appointed as new chief of defence staff? तो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यहाँ पे कौन है? ये हैं लेफ्टिनेंट अनिल चौहान। तो ये सी डी एस है हमारे। तो ये जो सी डी एस होते हैं ये क्या होते हैं? मिलिट्री हेड होते हैं इंडियन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के। इसके बाद जो हमारे फर्स्ट सी डी एस थे ये थे जनरल बिपिन रावत, जिनकी, अ, हाल ही में डेथ हुई थी हेलीकॉप्टर क्रैश की वजह से, ठीक है। तो हमारे दो यहाँ पे सी डी एस हैं, पहले थे अनिल सॉरी बिपिन रावत और सेकंड है Anil Chauhan, right. Next question, who has been named as principal scientist of ISRO's Aditya L one mission? ठीक है, तो इसरो का जो आदित्य एल वन मिशन है जिसकी हमने बात की थी, ये जो है इसके प्रिंसिपल साइंटिस्ट हैं शंकरा सुब्रम-, सुब्रमण्यम। बात करें इसरो की, Indian space research organisation found किया गया था 1969 में। हेडक्वार्टर इसका बेंगलुरु है और चेयन है, चेयरमैन है इसके एस सोमनाथ, जो कि इसके टेंथ चेयरमैन है, राइट। अगला क्वेश्चन देखिए, who has become the twenty fifth director general of Indian coast guard? तो twenty fifth director general of Indian coast guard बन गए हैं कौन? Rakesh Pal. Next, who has been appointed as president of financial action task force? तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है इसके प्रेसिडेंट बन गए हैं टी राजा कुमार, ठीक है। तो ये जो है, अ, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, ये anti money laundering and anti terrorism financing agency है। फाउंड किया गया था इसे एटी, 1989 में। हेडक्वार्टर है इसका पेरिस, फ्रांस। तो आपको ये बहुत अच्छे से याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, who has been appointed first women chairperson of SEBI? तो सेबी की फर्स्ट चेयरपर्सन जो है, वुमेन चेयरपर्सन यहाँ पे बात हो रही है, ये बन गई हैं कौन? माधवी पुरी बुच। तो लास्ट ईयर ये बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया था ये क्वेश्चन, तो इसलिए आपको अभी भी याद रखना है, क्या पता कोई एग्जाम में पूछा जाए। और इसके साथ आप सेबी का फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, securities and exchange board of India. Headquarter इसका मुंबई में है और ये आता है under ministry of finance. Next, who has been appointed as chairman of DRDO? तो डीआरडीओ के यहाँ पे चेयरमैन बन गए हैं कौन? समीर वी कामत। डीआरडीओ की बात करें, आपको पता है इसका full form defence research and development organisation. Found किया गया है 1958 में, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली और ये आता है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, ठीक है। तो ये भी अगेन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
आगे देखिए, who has been elected as fourteenth vice president of India? तो fourteenth vice president of India बन गए हैं कौन? जगदीप धनखड़। तो ये फोर्टीन्थ वाइस प्रेसिडेंट है इंडिया के और ये फॉर्मर गवर्नर थे वेस्ट बंगाल से। सो इनसे रिलेटेड कुछ आर्टिकल्स हमने यहाँ पे प्रोवाइड किए हैं, एक बार जस्ट आप इसे रीड कर लीजिए, ठीक है। अगला question, who has became fifteenth president of India? तो फिफ्टींथ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बन गई हैं कौन? द्रौपदी मुर्मू। द्रौपदी मुर्मू जो है ये फिफ्टींथ प्रेसिडेंट है इंडिया की। ये फर्स्ट ट्राइबल यहाँ पे प्रेसिडेंट बनी है और सेकेंड वुमेन प्रेसिडेंट है यहाँ की, है ना। ये बिलोंग करती हैं संथली ट्राइब से और आफ्टर प्रतिभा पाटिल ये सेकेंड यहाँ पे प्रेसिडेंट हैं। तो मैंने आपको ये बता दिया ऑलरेडी। इसके साथ ही एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये पहली प्रेसिडेंट हैं जिन्हों, जिनका जो बॉर्न है ये इंडिपेंडेंस के बाद हुआ है, ठीक है। इसके अलावा जितने भी पहले थे प्रेसिडेंट ये इंडिपेंडेंस से पहले इनकी बर्थ हुई थी, राइट। चलिए तो बात करें प्रेसिडेंट, तो इनसे रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल्स आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको एक बार जस्ट रिवाइज कर लेने हैं सारे आर्टिकल्स को। मिनिमम एज क्या होता है प्रेसिडेंट बनने के लिए? 35 ईयर्स। यहाँ पे 52 आर्टिकल, 53, 54, 60, है ना, ये सब आपको पढ़ लेना है बहुत अच्छे से। इसके बाद इन्हें ओथ कौन दिलवाते हैं? तो ये जो ओथ है ये लिया जाता है by chief justice of India, क्योंकि बाकी लोगों की जो ओथ होती है वो प्रेसिडेंट लेते हैं, ठीक है, जैसे कि चीफ जस्टिस हो गए, प्राइम मिनिस्टर हो गए, बट यहाँ पे ओथ जो है प्रेसिडेंट की ली जाती है by chief justice of India या फिर सीनियर मोस्ट जज जो भी होंगे उनसे। तो आपको ये सारे पॉइंट्स बहुत अच्छे से पता होने चाहिए, ठीक है। Next, who has been named as the new chief election commissioner of India? तो new chief election commissioner of India बन गए हैं कौन? राजीव कुमार। और ये भी एग्जाम में पूछा गया है ऑलरेडी। ये twenty fifth chief election commissioner बन गए हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में आर्टिकल 324 में बात की गई है। टर्म इनका होता है 6 ईयर्स या फिर 65 ईयर्स, जो भी मतलब ऐसे हो। अपॉइंट किया जाता है बाई प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। और जो फर्स्ट इलेक्शन कमिश्नर थे हमारे इंडिया के, ये थे सुकुमार सेन। तो ये भी बहुत सारे एग्जाम्स में ऑलरेडी रिपीट हो चुका है, तो आपको ये सब कुछ ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट देखिए, who has been appointed, uh, appointed as 10th chairman of ISRO? Again very very important, 10th chairman of ISRO बन गए हैं कौन? एस सोमनाथ। गाइज ये सब थोड़े 2022 के क्वेश्चन हैं, बट आपको रिवाइज पक्का करना है क्योंकि ये सब आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बात करें इसरो की, तो ये इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, इसका फुल फॉर्म फाउंड किया गया है 1969 में, हेडक्वार्टर है बेंगलुरु, चेयरमैन है इसके एस सोमनाथ और डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के अंदर ये आता है, जिसके हेड कौन होते हैं ये आपको हमें बताना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। Who has been appointed as chairperson of law commission? तो लॉ कमीशन के चेयरपर्सन बन गए हैं Ritu Raj Awasthi. Very very important question और ये इनकी पिक्चर है। चलिए नेक्स्ट देखिए, Who has been appointed as fiftieth chief justice of India? तो fiftieth chief justice of India बन गए हैं डी वाई चंद्रचूड़। ये हमारे फिफ्टीथ चीफ जस्टिस हैं। अपॉइंट किए जाते हैं बाय प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। इनके बारे में दिया जाता है चीफ जस्टिस के बारे में अंडर आर्टिकल 124। टेन्योर इनका होता है 65 ईयर्स, जब जब तक इनकी एज 65 ईयर अटेन करे तब तक। और फर्स्ट चीफ जस्टिस जो थे हमारे इंडिया के, ये थे हीरा लाल जे कानिया। ओके, तो ये भी वेरी वेरी रिपीटेड क्वेश्चन है आपके एग्जाम्स के लिए, राइट। नेक्स्ट है who has been appointed as chairman of NABARD. तो नाबार्ड के चेयरमैन है यहाँ पे कौन, बताइए? ये हैं के वी शाजी। तो आपको ध्यान में रखना है कि ये क्वेश्चन आपके डेफिनेटली आगे आने वाले एग्जाम्स में आएगा, तो इसको पक्का पूरा याद रखिए। बात करें नाबार्ड की तो फुल फॉर्म है इसका national bank for agriculture and rural development. Form किया गया है 1982 में, हेडक्वार्टर है इसका मुंबई और यह आता है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। तो आपको ये सब कुछ बात को अच्छे से याद रखना है। चलिए next question, who has been appointed as CEO of Sansad TV. तो संसद टीवी के सीईओ कौन है? तो ये हैं उत्पल कुमार सिंह, राइट। इसके अलावा कुछ और जो यहाँ पे Appointments हुए थे वो देख लीजिए एक बार। अमूल के चेयरमैन कौन बन गए हैं? ये बन गए हैं शमल भाई बी पटेल। तो अमूल के एक्चुअल में रियल फाउंडर कौन है? ये वर्गीसी कुरियन है, जो कि फादर ऑफ वाइट रिवोल्यूशन कहलाते हैं। इसके बाद बात करें पेटीएम पेमेंट्स बैंक के एमडी सीईओ कौन बन गए हैं? सुरेंद्र चावला। और रेलवे बोर्ड के चेयरमैन बन गए हैं अनिल कुमार लाहोटी, ठीक है। तो ये तीनों भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। तो गाइज़ मैंने आपको हर लाइक मैक्सिमम क्वेश्चंस में इंपॉर्टेंट बोला है। इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके सारे एग्जाम्स में यही क्वेश्चंस बहुत रिपीट आ रहे हैं। मैंने ऑलरेडी सारे मतलब पेपर्स देखे हुए हैं, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। तो सारे क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से आप पढ़ लीजिएगा। अब आपके लिए एक क्वेश्चन है, इसका आंसर बस आप दे दीजिए कमेंट सेक्शन में। देखिए क्वेश्चन क्या है, who has been appointed as controller general of accounts. तो इसका आंसर आपको हमारे कमेंट सेक्शन में देना है, डेफिनेटली देकर जाइएगा क्योंकि अपने इतने सारे क्वेश्चंस पढ़े हैं, तो आई होप आप इसका आंसर ज़रूर देंगे, ठीक है। तो चलिए ये था हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा और शेयर करिएगा, और ऐसे ही एग्जाम रिलेटेड कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा, ठीक है। Thank you, have a nice day.